इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जाता है यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है गलेडो रेच 2-4 tablet PR को खाने के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके शुगर का स्तर नियंतरित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके ब्लड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको केड़नी का नुकसान, अंधापन, नसों से समबंधित समस्याएं और अ लेडोरेच 2-4 टैबलेट पियार का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लुकोस तर में गिरावट यानि की हाइपोग्लाइसेमिया है सुनिश्च करे कि आप लो ब्लड ग्लुकोस लेवल के लक्षनों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकंपी क पहचानते हैं और इससे निपटना जानते हैं। इसकी रोक्थाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लुकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोथ जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए। इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हिरदे रोक था तो अपने डॉक्टर को बताएं। ये उप्यूक न आने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सल अभी दे सकते हैं।